Alright, what's going on my loveliest and dearest people out there? Welcome to Just Padhle. और आज इस वीडियो के अंदर मैं इसको लेक्चर नहीं बोलूंगा, इसको वीडियो बोलूंगा, क्योंकि ये वीडियो जो होने वाला है ये होने वाला है एक बहुत ही प्यारे, बहुत ही क्यूटी चैप्टर के ऊपर जिसका नाम है Coordinate Geometry. बहुत प्यारा चैप्टर है, छोटू सा है, कुछ है नहीं इसमें दिमाग लगाने से। बहुत ही जल्दी हम इस चैप्टर को करेंगे क्योंकि हमको इसको एग्जाम सेंट्रिक तरीके से पढ़ना है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं तुमको एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस बता दूंगा जो कि इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एनसीईआरटी मात्र तीन एक्सरसाइज और तीनों एक्सरसाइज में मिला के दो दो तीन तीन क्वेश्चन में मुश्किल से कुछ दस बारह क्वेश्चन ही हो रहे हैं एनसीईआरटी के अंदर। तो वो चीजें जो जो इंपॉर्टेंट है वो सारे के सारे इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। और इस एक वीडियो के थ्रू तुमको पूरा का पूरा, मेरी आवाज थोड़ी सी फट गई क्योंकि मैं ज्यादा चिल्ला दिया, बट कोई बात नहीं, इस एक वीडियो के थ्रू तुम पूरा का पूरा चैप्टर जो है उसका जो सार है वो समझ जाओगे। और ये मात्र एक वीडियो रहेगा जो तुमको देखने की जरूरत पड़ेगी, ऐसा मुझे मतलब ऐसा मैं कह सकता हूं, बाकी तुम्हारी इच्छा, ठीक है, तुम नीचे कमेंट्स बताओ। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दो ढेर सारा, ठीक है। सबसे पहली बात कि नोट्स वगैरह तुम लोगों को वेबसाइट पर देखने को मिल जाते हैं padhle.in के ऊपर। सबसे इंपॉर्टेंट, इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज कि अगर तुम लोगों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं की है तो मेक श्योर ऐप डाउनलोड कर लो, क्योंकि पचास हजार से ज्यादा डाउनलोड ऑलरेडी हो चुके हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है, जबकि ऐप लॉन्च को एक महीना भी नहीं हुआ है। तो इस ऐप को डाउनलोड करो, इसके अंदर तुमको सारे के सारे जो भी लेक्चर्स, जो भी वीडियोस है वो सब एक तरीके से एक जगह पे देखने को मिल जाता है। तुमको यहां वहां भागना नहीं पड़ता कि यहां पे यूट्यूब पे देखो, फिर यहां से वहां जाओ, फिर वहां से वहां जाओ। ऐप के अंदर तुमको सारी चीजें देखने को मिल जाती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, ऐप के अंदर जो एक्सपीरियंस वो टोटली एड फ्री है, ठीक है, free and ad free content, ठीक है, फ्री भी है और एड फ्री भी है, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। अब अगर तुम लोगों ने तो इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया एट the rate Padhle dot in को, तो फटाफट जाके कर लो। और मुझे अगर नहीं किया एट the rate कौन तो जल्दी जाके करो भाई। दिवाली तक हमारा टारगेट है कि कैसे हम दस हजार तक पहुंच पाए। अगर वैसे टारगेट बहुत बड़ा है, बट अगर दस हजार सब्सक्राइबर्स हम हिट करते तो बहुत मजा आ जाएगा। साथ में अगर तुम लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई एक लाख सब्सक्राइबर्स बहुत पास है। दिवाली तक हमारा टारगेट है कि एटी थाउजेंड हो और नेक्स्ट मंथ के अंदर अंदर हम एक लाख का टारगेट अचीव करने की कोशिश करेंगे। तो मेक श्योर कि तुम जल्दी से जल्दी कर दो। अगर तुम लोगों ने अभी तक वेबसाइट विजिट नहीं किया तो वेबसाइट पे जाके विजिट कर लो। Now let's begin with the chapter. बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है Coordinate Geometry. इसके अंदर क्या है फटाफट बता देता हूं। देखो इस चैप्टर का पूरा मतलब क्या है। देखो अभी तुम लोग नए हो तो मैं तुम लोग बता दूं कि तुम बहुत कुछ अच्छी अच्छी चीजें मिस कर रहे हो, तो पहले तो सब्सक्राइब कर दो। अगर तुम ऑलरेडी देख रहे हो तो तुमको पता है कि भाई इस चैनल के ऊपर ऐसे चैप्टर जो है वैसे चैप्टर जैसे नहीं पढ़ा, ऐसे लेक्चर जैसे नहीं पढ़ाता, वैसे मस्ती मजाक करते हैं, बातों बातों में पढ़ते हैं, और फिर इसका बाय प्रोडक्ट होता है कि चलो गलती से पढ़ाई हो गई हमारी, क्योंकि <laughs> मतलब समझ रहे इस बात को, कहने का मतलब यह है कि हम इधर उधर की बातें करते हैं पर समझ में हमको सब कुछ आ जाता है और इंटरेस्टिंग भी लगता है, बोर भी नहीं होता है, ठीक है। तो इस चैप्टर का जो पूरा का पूरा सार है वो अगर मैं चार शब्दों में बताऊं तो उसका मतलब है कौन कहां बैठा है, बस कौन कहां बैठा हुआ है, हमको बस हर चीज को पोजीशन देनी है, ठीक है। जैसे मैं अपनी क्लास के अंदर सेकंड बेंच पे बैठा हूं तो मैं क्या बोलूंगा कि मैं सेकंड बेंच पे बैठा हुआ हूं। अगर मैं मेरी क्लास के अंदर, let's say कि मैं क्लास के अंदर एंट्री लेता हूं और मान लो कि मैं थर्ड रो की सेकंड बेंच पे बैठा हूं, let's say मेरी क्लास है, मैंने क्लास में यहां से एंट्री ली, यहां पर पहली रो है, यहां पर दूसरी, यहां पर तीसरी, ठीक है, और ये तीन रोज बनी हुई है क्लास में, ठीक है। अब तीसरी रो के अंदर मैं थर्ड बेंच पे बैठता हूं, यानी कि वन टू थ्री, और यहां पर मैं थर्ड बेंच पे बैठता हूं, तो मैं क्या बोलूंगा, मैं थर्ड रो की सेकंड बेंच पे हूं, ठीक है। बस ऐसे ही। अब देखो अब क्या हुआ, अब क्या हुआ मैथ्स के अंदर क्या हुआ, देखो हमने लोगों को ऐसा बोलना चालू कर दिया कि भैया तू फोर्थ रो की फिफ्थ बेंच बैठा हुआ है, तो सिक्स्थ रो की सेवंथ बेंच बैठा हुआ है, अगर कोई कोई क्लास बहुत बड़ी है तो। तो ऐसे में क्या हुआ ना कि हमने लोगों को तो ऐसा कर दिया, तो इसलिए मैथ्स के अंदर जो पॉइंट्स होते हैं ना, ऐसे जो पॉइंट्स होते हैं, हमको पता है ऐसे पॉइंट छोटे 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 पॉइंट्स होते हैं, ये पॉइंट हो गए, पॉइंट हो गए, है ना, दो पॉइंट मिलकर एक लाइन बना लेते हैं, हमको पता है जैसे कि इन दोनों पॉइंट से एक लाइन बन जाएगी, हालांकि बाहर चली गई, ठीक है, फिर इन दोनों पॉइंट से एक लाइन बन जाएगी, ठीक है, ये भी थोड़ी सी बाहर चलेगी, हाँ ये बढ़िया हो गया, थोड़ा आईपैड का काम बढ़िया रहता है जादू का, ठीक है, तो दो पॉइंट से लाइन बन जाएगी। तो जो पॉइंट है ये बुरा मान गए, ठीक है, पॉइंट ने बोला कि why should humans have all the fun, ठीक है, सिर्फ इंसानों को ही सारा मजा हम क्यों दें, हमको भी ऐसी पोजीशन दो, हमको भी नंबर दो कि हम कहां बैठे हुए हैं। तो बस उसी चीज को वो बुरा, उनको बुरा ना लगे, इसलिए हमने Coordinate Geometry नाम का एक चैप्टर देखा। क्या है इस क्यूट लिटिल चैप्टर के अंदर, क्या क्या चीजें हैं, कुछ भी नहीं, डेफिनेशन और इंट्रोडक्शन है, जो कि कुछ कुछ डेफिनेशन है, तुमको बस एक बार समझनी, उसको याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये एमसीक्यू बेस्ड पेपर होने वाला है, तो तुमको वैसे भी नहीं करना याद। दूसरी चीज, ये जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो कि यही है, वैसे तो पूरे चैप्टर के अंदर यही है, ठीक है, और कुछ नहीं है, ये तो बस कहने की चीज है कि हाँ एक दो फॉर्मुला के लिए डाल दिया मैंने ताकि तुमको लगे कि भैया कुछ है तो उसी चैप्टर में, वरना है तो पांच मिनट का भी टॉपिक नहीं है। तो ये जो टॉपिक है plotting points on the graph, मतलब एक ग्राफ पेपर पता है हमको क्या होता है, उस ग्राफ पेपर के ऊपर हमको एक पॉइंट्स बिठाना है, ठीक है, हमको इन पॉइंट्स को बिठाना है। जैसे कि मान लो क्लास के अंदर आया रमेश और मैंने बोला कि भैया रमेश को फोर्थ बेंच की फिफ्थ पोजीशन, सॉरी फोर्थ रो की फिफ्थ बेंच पे बिठा दो जाके। तो अब जो रमेश है उसको तुम फोर्थ बेंच, फोर्थ रो तक लेके जाओगे, फिर फिफ्थ बेंच तक लेके जाओगे। तो ऐसे ही अब क्या करने वाले हैं हम, यहां पर पॉइंट को बता देंगे पॉइंट को बिठाना कहां है, ठीक है, अब उसको वहां तक लेके जाना तुम्हारा काम है, तो वो काम हमको करना है, बस हमको उस पॉइंट को लेके वहां तक जाना है, ठीक है। या फिर ऐसा हो सकता है कि तुमको बोल दिया कि भैया रमेश कौन सी पोजीशन पे बैठा है, तो वो जहां बैठा है तुमको ये बताना है कि वो कहां बैठा है। दो काम करने इस चैप्टर के अंदर, या तो तुमको रमेश को बेंच तक लेके जाना है, या फिर रमेश जिस बेंच पर बैठा हुआ है वो बताना है कि उसका नाम क्या है या फिर वो कौन सी पोजीशन पे। इसके अलावा और कुछ नहीं करना। और एक दो क्वेश्चन है, ठीक है, चलो बहुत ही बढ़िया। इसी बात पे रमेश ओपी हो जाए चैट के अंदर। अब आते हैं मेन चैप्टर के ऊपर। देखो ये क्या चीज दिख रही है, ये तुम लोगों को क्या दिख रहा है भाई, एक बहुत ही सिंपल सी, मेरी राइटिंग बहुत ही ज्यादा खराब है, बहुत ही ज्यादा खराब है, ये एक सिंपल सी नंबर लाइन है। अब नंबर लाइन के ऊपर आज तक क्या होता था, ये मेरे बाल जो है उसको थोड़ा सा कुछ एडजस्ट करना पड़ेगा। नंबर लाइन के ऊपर क्या होता था, बहुत सिंपल सी चीज होती थी, हमको नंबर लाइन के ऊपर बोलते थे कि भाई नंबर लाइन के ऊपर लेट से थ्री मार्क करके बताओ कि थ्री कहां है। तो हम क्या करते थे भैया, एक ओरिजिन लेते थे, ये ओरिजिन हो गया है ना, ओरिजिन के राइट साइड में सब कुछ पॉजिटिव, ओरिजिन के लेफ्ट साइड में सब कुछ नेगेटिव, है ना। अब ओरिजिन के राइट, अब थ्री मुझे मार्क करना है तो थ्री कहां हो गया, ये वन टू थ्री, ये रहा थ्री, तो ये मैंने थ्री को मार्क कर दिया, बहुत ही बढ़िया। तो थ्री मार्क कर दिया, ऐसे माइनस फोर मार्क कर सकता हूं। अब चूंकि ये लाइन है तो बहुत ध्यान से सुनो, ये लाइन है तो भाई इधर भी इंफिनिटी तक जाएगी और इधर भी इंफिनिटी तक जाएगी, ठीक है, इधर भी चलेगी तो बहुत दूर तक चलेगी, इधर भी चलेगी तो बहुत दूर तक चलेगी, इंफिनिटी तक, है ना। तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, इधर भी minus one minus two minus three minus four, ऐसे करते करते माइनस इंफिनिटी तक जाएगी।
तो हम यहां पर पॉइंट्स मार्क कर सकते हैं। तो ये क्या हुई, एक लाइन हुई। अब लाइन और प्लेन में क्या डिफरेंस होता है? देखो एक प्लेन अगर मैं तुमको बहुत आसान भाषा में बताऊं तो जैसे ये हमारी कॉपी है, ठीक है, ये हमारी कॉपी है, या लेट्स से कि हमारी कोई भी नोटबुक है, उसका जो पेज है ये देखो भले ही इसमें डेप्थ है पर ये ऑलमोस्ट एक टू चीज है ना, मतलब मैं इसमें डेप्थ में तो कुछ भी नहीं बता सकता। तो जो भी चीज 2D होती है, थोड़ा एडवांस डेफिनेशन बता रहा हूं मैं तुमको, बट let's say कि ये ये जो है इसके अंदर मैं सिर्फ ऊपर जा सकता हूं और लेफ्ट राइट जा सकता हूं, मैं अंदर तो जा नहीं सकता ना एक पेज के अंदर, ठीक है, समझ रहे हो बात को। मतलब मैं 2D का मतलब समझ में आया ना, 3D मतलब क्या होता है कि भाई देखो जब हम पिक्चर देखने आते हैं, ठीक है, जब हम पिक्चर देखने आते थे पहले, जब 2D picture होती थी तो क्या होता था कि भैया जो भी डांस हो रहा है वो सिर्फ स्क्रीन पे हो रहा होता था, ठीक है। अब क्या हो रहा है, जैसे एक्शन हो रहा है, जैसे कि थॉर है तो थॉर ने जो हथौड़ा मारा वो सिर्फ स्क्रीन के ऊपर मारा, ठीक है। अब अब ये सब 2D में होता है क्योंकि हमको बस स्क्रीन पे चलते हुए दिख रहा होता है, मतलब लेफ्ट दिख रहा होता है और ऊपर नीचे दिख रहा होता है, मतलब लेफ्ट राइट और ऊपर नीचे। पर 3D के अंदर क्या हुआ कि वही चीज बाहर आने लग गई, है ना, मतलब चश्मा लगा के देखते हो तो ऐसा लगता है कि अरे थॉर तो हमको मार रहा है, मतलब स्क्रीन से बाहर निकल रहा है, तो वो 3D हो गया, मतलब वो तीसरा डायमेंशन हो गया। तो दो डायमेंशन क्या होते हैं जो कि एक प्लेन पे होता है। अब स्क्रीन जो है वो एक प्लेन है, है ना, स्क्रीन जो है वो एक प्लेन है, मतलब जहां पर भी दो डायमेंशन होते हैं, सिर्फ ऐसे जाने वाला है तो एक्स, मतलब इसको हम एक्स एक्सिस या एक्स डायमेंशन बोलते हैं और ऐसे जाने वाला इसको वाई डायमेंशन बोलते हैं। अब डेप्थ तो है नहीं, मतलब ऐसा है ऐसा है, पर ऐसा तो है नहीं, ठीक है, तो वो चीज है। हालांकि यहां पर इतनी जरूरी नहीं थी, बट कोई बात नहीं, मैं इधर उधर की बातें कर लेता हूं ताकि तुम्हारे लिए समझना आसान हो जाए। तो कुल मिला के हम उसको प्लेन बोलते हैं, ठीक है। चलो अब वो सब भूल जाओ जो मैंने बोला, अब वापस यहां पर आते हैं। लेट से कि भाई देखो अब ये तो एक लाइन हो गई, अब मान लो कि पॉइंट सिर्फ इस लाइन पे ही होंगे, मान लो कि अगर कोई पॉइंट यहां पर है, कोई पॉइंट यहां पर है मान लो, तो इसको हम कैसे मार्क करेंगे भाई? ये जो पॉइंट है इसको मार्क कैसे करेंगे तुम ही बताओ। ये तो लाइन के बाहर चले गया तो ये पॉइंट तो बुरा मान जाएगा कि मुझे तो मार्क कर ही नहीं रहे हो तुम लोग, फिर वही बात आ गई है ना, तो हमको इसको बुरा फील नहीं करवाना है। तो वैसे केस में हम क्या करेंगे, ध्यान से देखो, ये एक नंबर लाइन है, अब ये तो एक हॉरिजॉन्टल से नंबर लाइन है, मैं एक ऐसे एक वर्टिकल नंबर लाइन भी बना सकता हूं, एक वर्टिकल नंबर लाइन बना सकता हूं जिसमें यहां पर जीरो होगा और इसके ऊपर जाने वाले सब पॉजिटिव मान लूंगा और नीचे जाने वाले सब नेगेटिव मान लूंगा, है ना। तो जब मैं इन दोनों नंबर लाइंस का पेन पाइनएप्पल एप्पल पेन, जैसे वो होता है ना पेन पाइनएप्पल एप्पल पेन, अगर तुम लोगों ने देखा तुमको नहीं पता तो कोई बात नहीं, पर कोई बात नहीं, अगर मान लो मैं इन दोनों लाइंस को मर्ज कर दूं तो ये कैसा हो जाएगा, ये कुछ ऐसा सा नहीं हो जाएगा, ध्यान से देखो, ये कुछ ऐसा सा नहीं हो जाएगा। अगर मैं इन दोनों को मर्ज कर देता हूं तो ये कुछ ऐसा सा हो जाएगा ना, ये देखो है कि नहीं, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये हो गया। अब दो लाइन से, जैसे दो पॉइंट्स से एक लाइन बनती है, वैसे दो लाइन से एक प्लेन बन जाता है। तो अब क्या हुआ, ये पूरा का पूरा एक 2D plane बन गया है ना। अब ये पूरा का पूरा एरिया मैं कवर कर सकता हूं, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी। पहले मैं क्या कर पा रहा था, सिर्फ इस पॉइंट के ऊपर, इस लाइन के ऊपर कुछ ना कुछ मार्क कर पा रहा था। अब मैं कहीं भी मार्क कर सकता हूं क्योंकि एक पूरा 2D plane बन गया, एक पेपर जैसा बन गया, ठीक है। तो मैं यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर, ये सब मेरे सब पॉइंट्स मेरे हाथ में आ गए। यहां भी जा सकता हूं, यहां भी जा सकता हूं, यहां भी आ सकता हूं, यहां भी आ सकता हूं, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया। तो वैसे ही अब क्या हुआ, हमने ये जो है कर दिया। अब क्या होगा कि देखो ओरिजिन तो यहीं रहेगा, ओरिजिन तो रहेगा, यहीं रहेगा। अब ये जो एक्सिस हमने दूसरी बनाई, इसके अंदर क्या होगा कि ऊपर जाने वाले सब पॉजिटिव हो जाएंगे और नीचे आने वाले सब नेगेटिव हो जाएंगे। जैसे कि जैसे कि अब देखो बेसिकली यहां पर क्या होता था कि ये वन टू थ्री फोर था, ये minus one minus two minus three minus four था, ठीक है। तो ये जो एक्सिस होती है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एक्स एक्सिस। ये सारी चीजें याद रखना, जो जो समझाने वाले सब समझाते जाऊंगा और जो जो याद रखने वाले हो याद रखना। और ये जो ऊपर जाने वाली एक्सिस है इसको हम क्या बोलते हैं, वाई एक्सिस। अब भैया एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस याद कैसे रखोगे, देखो इसको याद करने का भी फंडा बताता हूं। देखो एक्स हम कैसे बनाते हैं, ऐसे, ठीक है, ऐसे बनाते हैं एक्स। तो ये देखो एक्स की जो लाइन है वो ऐसे जा रही है हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल जो लाइन हुई वो एक्स एक्सिस हो गई। और वाई को हम कैसे बनाते हैं, ऐसे, तो वाई की जो लाइन है वो कैसे आती है, सीधी ऊपर, ठीक है, तो ये हो गया वाई एक्सिस। बहुत ही बढ़िया। अब ये ओरिजिन है जो कि दोनों के लिए कॉमन है, है ना, दोनों के लिए कॉमन है। मतलब ओरिजिन का मतलब होता है कि यहीं से ये मतलब इमर्ज हो रही है, ठीक है। जैसे गंगा कहां से इमर्ज होती है, नीचे कमेंट्स में बताओ कि गंगा नदी कहां से इमर्ज होती है। अब वहां से इमर्ज होकर अलग अलग डायरेक्शन में चले जाती है। तो सेम यहां से भी दोनों जो है ये एक्स एक्सिस भी इमर्ज होगी दोनों डायरेक्शन में जाएगी, और वाई एक्सिस भी इमर्ज होगी दोनों डायरेक्शन में जाएगी ऊपर नीचे, ठीक है। तो ये जो है ये ओरिजिन है, ठीक है, ये जो है ये ओरिजिन है। तो ये हमारा बन गया इस इस पूरे जो हमने ये जो करतब किया है यहां पे, इसको हम बोलते हैं कार्टे। ये पूरा का पूरा जो आता है हमारे कार्टेशियन सिस्टम के आता है, कार्टेशियन सिस्टम के अंदर आता है। कार्टेशियन, ये ऐसे लिखते हैं कार्टेशियन, कार्टेशियन सिस्टम, ठीक है। और ये जो हमारा पूरा का पूरा प्लेन बना, मैंने क्या बोला, दो लाइन से हमने एक प्लेन बना लिया, जैसे कि पेपर है तो पेपर क्या हो गया, एक प्लेन हो गया, इसके अंदर से बहुत कुछ निकल गया, बुक डायरी के अंदर से पता नहीं क्या क्या, बट हाँ ये प्लेन हो गया। तो ऐसा ही प्लेन जो है वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब इस तरह से जो बना हुआ प्लेन है उसको हम बोलते हैं कार्टेशियन प्लेन। अब आते हैं डेफिनेशन के ऊपर। तो मैं आसान तरीके से चल रहा हूं, मैं पहले तुमको समझा रहा हूं फिर डेफिनेशन कर रहे हैं। तो डेफिनेशन के बारे में Cartesian plane is defined by two perpendicular number lines, a horizontal line x axis and vertical line y axis. तो ये भी एक नंबर लाइन है, ये भी एक नंबर लाइन है, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, और हमने इन दोनों को क्या किया, हम दोनों हमने इन दोनों को परपेंडिकुलरली जोड़ दिया, है ना। ये जो एंगल है नाइंटी डिग्री, ये परपेंडिकुलर है, ठीक है, ये परपेंडिकुलर है, तो बिल्कुल परपेंडिकुलरली दोनों लाइन्स हैं, तो इसको हम बोलते हैं कार्टेशियन प्लेन। बहुत ही बढ़िया, आ जाओ। ओरिजिन क्या होता है, ओरिजिन जहां से, ये ओरिजिन वो पॉइंट होता है जहां पर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस इंटरसेक्ट होती है, है ना, और यही पॉइंट से एक्चुअली इमर्ज भी होती है, ठीक है। तो इसको दो तरीके से समझ सकते हो, या तो यहां से इमर्ज होती हुई जा रही है उसको हम ओरिजिन बोलेंगे, या फिर वो जहां पे इंटरसेक्ट हो रही है वो उसको ओरिजिन बोलेंगे। मतलब दोनों एक ही बात है। देखो इंटरसेक्ट भी ऑब्वियसली एक ही पॉइंट पे होंगी, दो लाइन सिर्फ एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट हो सकती है। भाई अगर मैं ऐसी ऐसी लाइंस भी लूं तो भी इस पॉइंट के अलावा ये दुनिया में, संसार में कितनी भी दूर चली जाए, ये कभी इंटरसेक्ट नहीं होगी। दो लाइन सिर्फ एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो सकती है, तो वो जो एक पॉइंट है उसको हम बोलते हैं ओरिजिन। क्या बोलते हैं, ओरिजिन। बहुत ही बढ़िया। अब इतना समझ में आया। अब ये बाकी की जो दोनों चीजें इसको हम आगे चल के देखते हैं, बट इतना क्लियर है, ये मेन चैप्टर का जो मेन इंपॉर्टेंट जो बेसिक है वो यहां पर मैंने बता दिया, जो कि तुमको शायद पहले भी पता होगा। अब हमको इस चैप्टर के अंदर क्या करना है, देखो अब इस चैप्टर के अंदर एक और चीज है, एक और चीज क्या है वो भी समझा देता हूं तुम लोगों को। देखो वैसे मैं स्लाइड्स बना के रखता हूं, बट क्या होता है भावुकता में मैं सब कुछ एक साथ बता देता हूं, तो खैर अच्छी चीज है क्योंकि उसमें समझ में भी आया तो मेन तो टारगेट ये है कि तुमको समझ में आना चाहिए, बाकी भले मैं कैसे पढ़ाऊं, मैं पहली स्लाइड आखिरी पढ़ा दूं, आखिरी स्लाइड पहले पढ़ा दूं, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है जिसको हम बोलते हैं क्वाड्रेंट।
ठीक है, ठीक है, क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट मतलब क्या समझ आ रहा है, क्वाड, क्वाड, ठीक है, ये शायद तुम लोगों को कम देखने को मिलेगा, बट क्वाड जो Q U A D quad होता है, ठीक है, क्वाड एचडी डिस्प्ले या फिर क्वाड्रिलेटरल या फिर जो भी बेसिकली क्वाड जो होता है उसका मतलब क्या होता है, कहीं ना कहीं ये चार से रिलेटेड होता है, चार, ठीक है। जैसे डुओ या फिर डबल या फिर जहां भी डुओ टाइप का लिखा रहता है उसको हम क्या बोलते हैं, दो, ठीक है। फिर ट्रिपल, ट्री जहां पे आता है, ट्राई जहां पे आता है, टी आर आई, उसको हम क्या बोलते हैं, तीन। जैसे कि ट्रिपल हो गया या फिर ट्रायंगल हो गया, ठीक है, तो वो हो गया तीन से रिलेटेड। जहां क्वाड्रिलेटरल हुआ, क्वाड्रेंट हुआ, ये चार से रिलेटेड हो गया, ठीक है। तो चार से रिलेटेड कैसे, क्वाड्रेंट मतलब ये होता है कि भाई देखो अभी जैसे कि ये लाइन है, या लेट से कि एक काम करते हैं, हम एक छोटा सा फिगर ड्रॉ करते हैं, ठीक है, एक स्क्वायर ड्रॉ करते हैं, बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही क्यूट सा। ये हमारा क्यूट सा स्क्वायर जो है ये हमने यहां पर ड्रॉ कर लिया है बहुत ही मेहनत के साथ में, क्योंकि हमको ड्राइंग तो वैसे ही बिल्कुल नहीं आती, ड्राइंग में जीरो नंबर आता था। अब ये क्वाड्रेंट हमने, ये सॉरी एक स्क्वायर हमने ड्रॉ कर लिया। अब अब अगर इस स्क्वायर के अंदर मैं थोड़ा सा खेल खेलूं, मैं क्या करता हूं, एक लाइन ड्रॉ कर देता हूं। तो अब एक लाइन ड्रॉ करने से क्या होगा भाई, अगर मैं एक किसी भी किसी भी जगह पे एक लाइन ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है, तो क्या होगा कि वो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाएगी ऑब्वियसली, ये पहला हिस्सा और ये दूसरा हिस्सा, है ना। अगर मैं दो लाइन ड्रॉ कर देता हूं इंटरसेक्ट करना, लेट से कि मैं भले ऐसे भी ड्रॉ कर देता हूं, तो अब इससे क्या होगा कि ये चार हिस्सों में डिवाइड हो गई, ठीक है, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, है ना। तो जब भी दो लाइंस इंटरसेक्ट होती है तो वो किसी भी किसी भी फिगर को या किसी भी जगह को, भले सर्कल हो, रेक्टेंगल हो, ट्रायंगल हो, कुछ भी हो, दो लाइंस जहां इंटरसेक्ट हो रही है अंदर, वो चार हिस्सों में डिवाइड कर देती है। तो बस ये जो चार हिस्से हैं, ये चार जो हिस्से हैं, ये यहीं से चार आया और यहीं से हमने उन हिस्सों का नाम दिया क्वाड्रेंट। तो क्वाड्रेंट क्या होता है, क्वाड्रेंट कुछ भी नहीं होता है। ये देखो, ये जो हमारी दो एक्सिस ने यहां पर इंटरसेक्ट होके चार चार पोर्शंस भी डिवाइड कर दिया पूरे प्लेन को, वो कौन से हो गए, ये पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा। तो ये जो चार पोर्शंस हैं इनको हम बोलते हैं क्वाड्रेंट्स। इनको क्या बोलते हैं, क्वाड्रेंट्स, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, बहुत सिंपल सी चीज है, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना, बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना। X axis Y axis intersect हुई, बहुत बढ़िया। अब इंटरसेक्ट होने के बाद जो चार हिस्से बने, ठीक है, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, इनको हमने क्वाड्रेंट बोल दिया क्योंकि ये एक चौथाई हिस्सा है उस प्लेन का, है ना, चार से रिलेटेड है तो हमने उसका नाम क्वाड्रेंट रख दिया। अब ये जो क्वाड्रेंट है इसमें तुम ऐसे मन से नहीं बोल सकते कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, या फिर पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, ऐसा नहीं करते हैं। ऐसा इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि रूल है, ठीक है। जो भी महान लोग हैं जिन्होंने रूल दिया उन्होंने बोल के गए हैं, वो उन्होंने ऐसा बोला कि भैया ये जो है इसको पहला क्वाड्रेंट ही मानोगे, ये दूसरा होगा, ये तीसरा होगा, ये चौथा होगा, ठीक है। तो ऐसे चलते हैं, one two three four, anti clockwise direction में, ठीक है। हमारी जो घड़ी है वो कैसे चलती है, बारह बजे, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, चार बजे, मतलब वो ऐसे डायरेक्शन में चलती है। तो हमको एंटी क्लॉकवाइज मतलब क्लॉकवाइज की उल्टी डायरेक्शन, यानी कि ऐसी डायरेक्शन में हमारे क्वाड्रेंट जो है वो चलते हैं। पहला यहां से स्टार्ट होता है, फिर दूसरा यहां, फिर तीसरा यहां, फिर और फिर चौथा यहां, ठीक है। तो ये चार क्वाड्रेंट्स हो गए। अब इतना क्लियर है। अब हमारा चैप्टर का जो काफी समझने वाला पार्ट था वो खत्म हो चुका है। अब एप्लीकेशन वाला पार्ट, जहां से हमारे क्वेश्चन जो है वो थोड़े बन सकते हैं, वो वाला पार्ट बताता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि भाई इतना हमको पता है, एक चीज देखो, अब इन चारों क्वाड्रेंट्स की ना कुछ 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 खूबसूरती है। मैं इसको अपनी जो ड्राइंग है देखो, सुंदर ड्राइंग में ड्रॉ करने में इतना मजा नहीं आता, ऐसे जो बदसूरत सी ड्राइंग मैंने बनाई है उसके ऊपर समझाने में ज्यादा मजा आएगा, ठीक है। तो ये चार क्वाड्रेंट हमारे हो गए। हमने नाम तो देख लिया कि भाई वन टू थ्री फोर ऐसे ही नाम देंगे, ठीक है। ऐसे मत करना कि वन टू यहां दिया और थ्री फोर यहां दे दिया, वन टू थ्री फोर पूरा एक साथ चलने देना, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। अब देखो ये first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. अब देखो इन चारों क्वाड्रेंट्स की कुछ कुछ खास बातें हैं। क्या क्या खास बातें हैं आ, वो समझने से पहले हम जो है इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट वो समझ लेते हैं। उसके बाद में मैं तुमको एब्सिसा और ऑर्डिनेट के बारे में भी बताऊंगा कि ये क्या होते हैं, ठीक है। और क्वाड्रेंट तो तुमको समझ में आ गया। अब जो मेन चीज है इस चैप्टर के अंदर वो ये है कि हम किसी भी पॉइंट को प्लॉट कैसे करेंगे ग्राफ के ऊपर, ठीक है, या फिर ग्राफ के ऊपर जो पॉइंट है उसको मतलब कैसे प्लॉट करते हैं, कैसे दिखाते हैं कि ये पॉइंट कहां है, ठीक है। तो बेसिकली हम पॉइंट्स को लिखते कैसे हैं वो समझ लेते हैं। हम पॉइंट्स को लिखने का जो तरीका है वो होता है x, y। अगर तुम लोगों ने मेरा linear equation in two variable वाला चैप्टर देखा तो मैंने तुमको बोला कि हमेशा हम ब्रैकेट के अंदर x, y ही लिखते हैं, ठीक है। तो तुमको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन के अंदर ऐसा ही दिया रहेगा कि इस टाइप का कोई पॉइंट दिया रहेगा, तुमको या तो मार्क करना होगा, जैसे कि तुम्हारी एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम है तो हाई चांसेस हैं कि तुमको मार्क ना करना पड़े बल्कि आइडेंटिफाई करना पड़े। तो अभी हम मार्क करना सीखते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली x, y इस टाइप से दिया हुआ रहेगा। अब एक एग्जाम्पल के लिए लेते हैं टू कॉमा थ्री कि भाई इस टू कॉमा थ्री को हम ग्राफ पे मार्क कैसे करें, ठीक है। टू कहां जाएगा, थ्री कहां जाएगा, इन दोनों का पॉइंट कहां बनेगा, वो हमको यहां पर चीज देखनी है, ठीक है। अब इसको समझने के बहुत सारे तरीके हैं। मैं तुमको पहले तो तरीक पहले तो एक्चुअल लॉजिक बता देता हूं कि लॉजिक क्या है, फिर तरीका बता दूंगा। तुम हमेशा तरीके के हिसाब से चलना, क्योंकि अगर तुम लॉजिक के हिसाब से चलोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, ये बहुत कंफ्यूजिंग चीज होती है, ठीक है। अब यहां से पांच मिनट बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। चलो हमको मार्क करना है टू कॉमा थ्री। क्या मार्क करना है भैया? टू कॉमा थ्री मार्क करना है इस ग्राफ पेपर के ऊपर, ठीक है। तो बेसिकली ये जो पहला पॉइंट होता है टू, ये होती है डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस, ठीक है। तो अभी ये देखो x, y लिखा हुआ था, तो ये जो x पॉइंट है ये है distance from y axis, perpendicular distance from y axis, है ना। तो देखो ये टू पॉइंट कहां मिलेगा मुझे, देखो अगर डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस देख रहे हैं तो ऑब्वियसली वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस नापूंगा मैं वो इधर या फिर इधर ही नापूंगा, है कि नहीं। देखो बहुत ही ध्यान से सुनो, अगर मुझे टू कॉमा थ्री मार्क करना है तो वाई एक्सिस से टू के डिस्टेंस पे क्या आ रहा है, टू के डिस्टेंस, ये वाई एक्सिस है मेरी, है ना। अब इससे टू के डिस्टेंस यानी कि टू के परपेंडिकुलर दूरी, हमको क्या करना है कि वाई एक्सिस से, अभी तुमको लॉजिक समझा रहा हूं, हो सकता है अच्छे से समझ में ना आया बट रीड करोगे समझ आ जाएगा, बट फिर भी तुमको एक तरीका बता दूंगा इसके बाद में ताकि तुम कंफ्यूज ना हो, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ये हमारे पास में क्या है, वाई एक्सिस। अब वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस मुझे देखनी है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑब्वियसली इधर होगी या इधर होगी, है ना। परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑब्वियसली इधर हो गया इधर होगी, तो ये वाई एक्सिस है। अब इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखनी है मुझे टू, तो टू कहां मिलेगा, टू मुझे मिलेगा, ये देखो इधर गया वन और ये गया टू, तो ये जो है हुई मेरी परपेंडिकुलर डिस्टेंस यानी कि टू यहां पर मुझे मिल गया, ठीक है। तो मैं इसको मार्क कर देता हूं कि भैया वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस थी वो मैंने ढूंढ निकाली, ये रही टू।
अब ये जो थ्री है, जो दूसरा पॉइंट है, ये जो थ्री है ये क्या है, this is distance from x axis. भाई पहला वाला पॉइंट जो था अगर वो डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस है तो दूसरा वाला पॉइंट जो है वो डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस होगा, ठीक है। तो अब डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस कितनी हो गई, थ्री। तो हम इसको कैसे मार्क करेंगे, देखो ये एक्स एक्सिस है तो इससे डिस्टेंस है तो ऊपर जाएगी या फिर नीचे जाएगी, ठीक है। तो हम ये जो डिस्टेंस है ये इसी, चलो एक काम करो मैं और नॉर्मली बताता हूं, ठीक है। ये देखो ये एक्स एक्सिस से डिस्टेंस मार्क नापनी हमको, तो अब थ्री तक जाना हमको, ठीक है। तो एक्स एक्सिस से थ्री डिस्टेंस पे क्या है, वन डिस्टेंस पे है, टू डिस्टेंस पे है, थ्री डिस्टेंस पे है। तो ये रहा हमारा पॉइंट, ठीक है। ये क्या रहा हमारा पॉइंट, ये रहा। तो भैया ये तो हमारा टू मार्क कर दिया आपने, ये रहा, और ये थ्री मार्क कर दिया, तो ये पॉइंट टू कॉमा थ्री कहां आया? तो ये जो पॉइंट टू कॉमा थ्री है ये इन दोनों के इंटरसेक्शन पे आएगा। कैसे आएगा देखो, मैं अगर थ्री से एक लाइन ड्रॉ करना चालू करूं, थ्री से अगर मैं ड्रॉ करूं इधर और टू से भी अगर एक ड्रॉ करूं परपेंडिकुलर है ना, परपेंडिकुलर, तो ये दोनों लाइंस जहां पे इंटरसेक्ट कर रही हैं वो पॉइंट होगा मेरा टू कॉमा थ्री। तो ये जो पॉइंट मुझे मार्क करने का क्वेश्चन आया था कि mark two comma three on the graph paper, तो ये पॉइंट मैंने यहां पे मार्क कर दिया। अब ये लॉजिक है, ठीक है। लॉजिक कैसा है कि भैया ये जो टू लिखा हुआ है this is the distance from x axis, ठीक है, ये एक्स एक्सिस से टू की डिस्टेंस है। भाई एक्स एक्सिस से टू की डिस्टेंस यहां भी हो सकती थी, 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 यहां भी हो सकती है, यहां भी हो सकती है, यहां सब जगह हो सकती है, है ना। एक्स एक्सिस से टू की डिस्टेंस सब जगह हो सकती है। सिमिलरली वाई एक्सिस से थ्री की डिस्टेंस यहां भी हो सकती थी, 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 यहां भी हो सकती थी। पर हमको ये जो यूनिक पॉइंट मिला है ये इस तरीके से मिला है कि भाई ये जो पॉइंट है इसकी डिस्टेंस एक्स एक्सिस से थ्री, एक्स एक्सिस से थ्री है और वाई एक्सिस से टू है। तो ये हमेशा एक यूनिक पॉइंट मिलेगा हमको इस टाइप से, ठीक है। लेट से हमको मान लो कि क्वेश्चन के अंदर फोर कॉमा टू भी दिया होता तो फोर कॉमा टू एक यूनिक पॉइंट है क्योंकि इसकी एक ऐसा अनोखा पॉइंट जिसकी डिस्टेंस वाई एक्सिस से फोर है और एक्स एक्सिस से टू है, ठीक है। तो अब ये चीज तुमको समझ में आ गई। अब ये जिसको समझ में आया बहुत बढ़िया, जिसको समझ में नहीं आया उसके लिए प्लॉट करने का एक बहुत सिंपल तरीका मैं तुमको बता रहा हूं। बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना हमको, बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना, सब भूल जाओ, मतलब भूल मत जाओ, पर अब तरीका ध्यान रखो। क्या है भैया, टू कॉमा थ्री मार्क करना है। ये चीज हमको पता है कि भैया ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट जो होता है वो होता है एक्स कॉमा वाई। ऑब्वियसली भाई अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ए से लेकर जेड तक देखो तो एक्स पहले आता है, वाई बाद में आता है, तो एक्स कॉमा वाई। अब हम इसको मार्क कैसे करेंगे, कुछ भी नहीं करना, बहुत सिंपल सी चीज है। क्या करो कि भाई एक्स टू है और वाई थ्री है, है ना, ये दिख गया हमको। तो हम क्या करेंगे, हम एक्स एक्सिस की तरफ टू, मतलब देखो हम, तुमने गाना सुना है वो इधर चला मैं उधर, मेरा फेवरेट गाना है क्योंकि वो फिजिक्स में भी यूज आता है, मैथ्स में भी यूज आता है, इधर चला मैं उधर चला, ठीक है। तुमने अगर सुना होगा तो कोई मिल गया गाना है, ठीक है। अब लिरिक्स मत लिखने लग जाना गाने के, हमको क्या करना है, हमको बस ये मार्क करना है। तो हम क्या करेंगे, हम एक्स एक्सिस पे टू तक चलते हैं, बहुत ही बढ़िया। तो हम भैया एक्स एक्सिस पे आपने बोला तो हम टू तक आ गए। अब फिर मैंने तुम लोगों को फोन लगाया कि भैया कहां हो, तो तुमने बोला भैया हम एक्स एक्सिस पे टू तक है जैसा आपने बोला था। मैंने बोला एक काम करो थ्री तक आ जाओ वाई एक्सिस पे। तो तुम क्या करोगे, तुम यहीं से थ्री तक चलना चालू कर दो, है ना। यहीं से हम थ्री तक चले, डिश, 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 तो यहां तक हम थ्री पे पहुंचे क्योंकि भाई ये सब जगह थ्री हुआ है ना। तो ये हम थ्री तक, ऐसे मत चले जाना भाई, टेढ़ा नहीं जाना है हमको, ठीक है। हमको थ्री पे ऐसे परपेंडिकुलरली जाना है, थ्री की डिस्टेंस, ठीक है, मतलब डिस्टेंस ही हो गई है। तो ये यहां पर हम आए, बहुत बढ़िया, बस यही तुम्हारा पॉइंट है।
ठीक है, इस तरीके की यही खूबसूरती है। इस तरीके की क्या खूबसूरती कि मान लो लेट से मुझे अब देखो माइनस में भी अगर मार्क करना हो, लेट से minus two comma minus four अगर मुझे मार्क करना हो तो कुछ नहीं करना, एक्स एक्सिस पर माइनस टू तक चलो भैया, एक्स एक्सिस पर यहां ढम ढम ये आ गया माइनस टू पे। ये जो मैंने ढम ढम ड्रॉ किया ना, ये तुमको ड्रॉ नहीं करना, तुमको बस सिंपल तरीके से जाना है, ठीक है। वो तो मैं थोड़ा सुंदर दिखाने के लिए कर रहा हूं, यहाँ पे ढश ढश, तो ये हमारा पॉइंट आ गया माइनस टू, बहुत बढ़िया। अब हमको y, ये हो गया x कॉमा है ना, तो ये x का था, ये y का था, तो ये y को, इसको हम कोऑर्डिनेट बोलते हैं, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेट। तो ये जो जैसे x कॉमा y लिखते हैं ना हम, तो basically x coordinate y coordinate. तो जैसे मैंने माइनस टू कॉमा माइनस फोर लिखा, तो इसका मतलब हुआ कि x कोऑर्डिनेट माइनस टू है और y कोऑर्डिनेट माइनस फोर है। ऐसा नहीं बोलेंगे कि x जो है वो माइनस टू है और y जो है वो माइनस फोर है, नहीं, x कोऑर्डिनेट माइनस टू है और y कोऑर्डिनेट माइनस फोर है, ठीक है। तो थोड़ा सुंदर नाम दे दिया हमने, कोऑर्डिनेट ऐड कर दिया x के आगे। तो x कोऑर्डिनेट क्या है यहाँ पे भैया, x कोऑर्डिनेट माइनस टू है, y कोऑर्डिनेट माइनस फोर है। तो x कोऑर्डिनेट माइनस टू तक था तो हम माइनस टू तक चले, बहुत बढ़िया। अब y कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस फोर, तो हम वहीं से माइनस फोर तक चल चलेंगे, बहुत बढ़िया, कोई दिमाग नहीं लगाना। तो माइनस टू से अगर माइनस फोर तक चले तो देखो minus one, minus two, minus three, minus four, ये रहा मेरा माइनस फोर। तो यहां पर मेरा जो पॉइंट है, यहां पर मेरा जो पॉइंट है ये मुझे मिल गया, ये जो पॉइंट होगा, और इसके ऊपर हम लिख भी देंगे, लेट से ए नाम दे दे मैंने इस पॉइंट को, तो क्या हो जाएगा minus two comma minus four, ठीक है, ऐसे पॉइंट मार्क कर दिया। अब थोड़ा और देख लेते हैं एग्जांपल के रूप में। लेट से कि मुझे अब थोड़ी स्पीड से करते हैं ना, लेट से मुझे थ्री कॉमा माइनस फाइव मार्क करना है, तो कुछ नहीं करना, थ्री तक चलो एक्स एक्सिस पे, ये थ्री आ गया है ना, ये लिखो मत यहां पर, मार्क मत करो, बस ऐसा मान के चलो कि भैया ये थ्री यहां पर आ गया और माइनस फाइव तक चलना है, तो थ्री से लेके माइनस फाइव कहां आया, अगर मैं थ्री से चलना चालू करूं माइनस फाइव किधर आएगा, ये रहा, तो ये मेरा पॉइंट ये बन गया, ठीक है, ये बन गया मेरा पॉइंट, तो ये हो गया थ्री कॉमा माइनस फाइव। अब इस तरीके में तुम कंफ्यूज कभी भी मत होना, क्योंकि पहले हमेशा एक्स तक चलो फिर वाई तक चलो। लेट से कि तुम्हें टू कॉमा माइनस वन तक जाना है, अब अगर तुम गलती से पहले माइनस वन को कंसिडर करके एक्स एक्सिस में माइनस वन तक चले गए तो तुम्हारा गलत हो ही जाएगा, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस वाला तरीका होता है ना कि इससे डिस्टेंस लो, वाई एक्सिस से डिस्टेंस लो, एक्स एक्सिस से डिस्टेंस लो, इसमें कई बार ये गलती हो जाती है कि तुम गलती से गलत डिस्टेंस नाप लेते हो। इसलिए जो तरीका मैंने बताया इसको अपनाओ, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना। पहले जो लिखा है टू लिखा है तो टू तक चल चलो, ये टू तक चल गए, ठीक है। फिर माइनस वन तक चलना यहीं से, तो नीचे माइनस वन ऑब्वियसली ऊपर तो होगा नहीं वाई एक्सिस पे, नीचे ही होगा, तो पहले हम एक्स एक्सिस के साथ में टू तक चले, फिर वाई एक्सिस के साथ माइनस वन तक चलो, है ना, ये माइनस वन, तो ये जो हमारा पॉइंट है इन दोनों के, ये दोनों जो जहां पे बना रहे हैं मिलके पॉइंट, ये हमारा पॉइंट हो गया, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब for example for example for example कोई पॉइंट ऐसा आ गया, ठीक है, कोई पॉइंट आ गया मान लो माइनस थ्री कॉमा जीरो, तो इसमें क्या करेंगे भैया, इसमें देखो कुछ नहीं करेंगे, जो बोला वो करो। माइनस थ्री तक चले, अरे भैया माइनस थ्री तक चल के यहां पहुंच गए, अब कहां तक चलना है, जीरो तक, जीरो कहां है, जीरो यहीं के यहीं है, तो बस यहीं रुक जाना है हमको। तो यही जो हमारा पॉइंट हुआ ये हो गया माइनस थ्री कॉमा जीरो। बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर, ठीक है। लेट से सेम तरीके से अगर मान लो हमको जीरो कॉमा माइनस फोर बोला, ठीक है, जीरो कॉमा माइनस फोर बोला, तो कुछ दिमाग नहीं लगाना, जीरो तक चलना, अरे एक्स एक्सिस पर हमको जीरो तक चलना है, और तो भैया जीरो तो यही है, तो कहीं मत जाओ, यहीं पर रुको, है ना। और यहां से वाई एक्सिस की तरफ कहां तक जाना, माइनस फोर तक, तो ये माइनस फोर यही है, है ना। तो ऑब्वियसली ये जो पॉइंट है ये यहीं कहीं आया, अब ये बाहर नहीं आएगा, या ना इधर नहीं, कहीं भी नहीं आएगा, ये यहीं पे ही आएगा माइनस फोर, ठीक है, क्योंकि हमको जीरो तक चलना है और वहां से माइनस फोर तक चलना है, तो ये जो हमारा पॉइंट है ये बन जाएगा जीरो कॉमा माइनस फोर, ठीक है। तो भैया इस ए, अब बताओ सब लोग कि ये जो पहला पॉइंट था माइनस थ्री कॉमा जीरो, इसमें एक्स कोऑर्डिनेट क्या है भैया, इसके अंदर एक्स कोऑर्डिनेट जो है वो माइनस थ्री है और वाई कोऑर्डिनेट जो है वो जीरो है, बहुत ही बढ़िया।
अगर मुझे बोला यहां पर कि बताओ एक्स कोऑर्डिनेट वाई कोऑर्डिनेट क्या, तो भैया एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है और वाई कोऑर्डिनेट माइनस फोर है। बहुत ही बढ़िया। अब अगर मैं ऐसे लिखने की बजाय बोल दूं कि plot a point on the graph whose x coordinate is two, let से मैंने लिख दिया कि ये टू जो है वो एक्स कोऑर्डिनेट है, ठीक है, और y coordinate is let say minus four, है ना, ये y coordinate है। तो मैं कैसे मार्क करूंगा भाई, बिल्कुल घबराना नहीं, कुछ भी नहीं करना, हमको पता है भाई मार्क तो हमको एट the end to को माइनस फोर ही करना है, क्योंकि भाई एक्स कोऑर्डिनेट फिर वाई कोऑर्डिनेट लिखने का तरीका तो ये होता है, भले हम तुमको किसी भाषा में लिख लो, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो टू को माइनस फोर कैसे मार्क करोगे, अरे ये टू तक चले, ठीक है, ये टू तक चले, फिर यहां से minus four, sorry minus four नीचे है ना, तो माइनस फोर तक चले, ये रहा हमारा पॉइंट, ये रहा हमारा पॉइंट। बहुत ही बढ़िया है कि नहीं, सिंपल, बहुत ही सिंपल है कि नहीं है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। अब एक और तरीका, एक और बहुत खूबसूरत सी चीज देखो, लेट से कि चलो मैंने एक पॉइंट मार्क कर दिया है ना, ये हो गया टू कॉमा, चलो अब है ना एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं, अब वो सीख लेते हैं कि भाई कोई पॉइंट दे दिया है, तुमको बताना है कि पॉइंट कौन सा है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन आने के चांसेस ज्यादा है, क्योंकि एमसीक्यू बेस्ड है, तो ग्राफ पेपर शायद तुमको मिले शायद ना मिले, वो अलग बात है, बट यहां पर अगर तुम लोगों को पूछा जाए, लेट से कि ये पॉइंट मैंने मार्क करके दे दिया और बताओ कि ये पॉइंट कौन सा है, लेट से कि ये पॉइंट है, तो बताओ ये पॉइंट कौन सा है, तो इसमें तुमको बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना, इसमें तुमको बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना। इस पॉइंट को तुम वाई एक्सिस तक खींच दो और एक्स एक्सिस तक खींच दो, खींचो मतलब लाइन मत खींचो, खुद इमेजिन करो कि भाई ये एक्स एक्सिस ये वाई एक्सिस तक खींच दिया, तो क्या हुआ भाई, ये जहां पे एक्स एक्सिस पे इंटरसेक्ट हुआ ये इसका एक्स कोऑर्डिनेट हो गया, ठीक है, जहां पर एक्स एक्सिस से टच हुआ वो एक्स एक्स कोऑर्डिनेट, मतलब ऑब्वियसली अगर मैं इसको ऐसा करूंगा तो ये माइनस फोर पर टच हो रहा है ना एक्स एक्सिस की तरफ, तो इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट हुआ वो क्या हो गया माइनस फोर, और वाई एक्सिस की तरफ कहां पर टच हो रहा है ये ये थ्री पे टच हो रहा है, तो ये क्या हो गया माइनस फोर कॉमा थ्री। बस इतना दिमाग लगाना है तुमको और कुछ भी नहीं करना, ठीक है, और कुछ भी नहीं करना। लेट से कोई रैंडम पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, तो इसको कैसे मार्क करोगे, कुछ भी मत करो, ये देखो कि भैया एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे क्या क्या बन रहा है, तो एक्स एक्सिस पे फोर दे रहा है और इसको वाई एक्सिस की तरफ से देखो तो टू दे रहा है, है ना, एक्स मतलब यहां से मैं एक्स एक्सिस को देख रहा हूं तो मुझे फोर दे रहा है और यहां से मैं वाई एक्सिस को देखूं तो टू दे रहा है, तो ये क्या हो गया फोर कॉमा टू। बहुत ही बढ़िया, ठीक है, क्लियर है इतना, बहुत ही सिंपल, बहुत ही सिंपल तरीके से हमने देख लिया ये, ठीक है। आ हा हा, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। अब लेट से तुमको कोई भी पॉइंट दिया, लेट से कि ये पॉइंट दे दिया तुमको, ये वाला पॉइंट, तो इसको कैसे करोगे, कुछ भी नहीं करना, इसको एक्स एक्सिस की तरफ देखो, मतलब इस पॉइंट से तुम एक्स एक्सिस को देखो तो क्या, क्या मिल रहा है तुम्हें, जीरो मिल रहा है, तो भाई ये हो गया जीरो, और वाई एक्सिस पे हम कहां पे हैं, चार पे हैं, तो ये जीरो कॉमा फोर, मतलब एक्स एक्सिस पे कहां है और वाई एक्सिस पे कहां है, बस। तो कहने का मतलब जो चैप्टर है उसका नाम यही था कि किसको कहां बैठाना है, तो हमने इसको कहां पे बैठा रखा है, देखो रमेश जो है वो कहां बैठा हुआ है, रमेश बैठा हुआ है जीरो ऑन एक्स एक्सिस और फोर ऑन वाई एक्सिस, है ना, मतलब जीरो एक्स एक्सिस की तरफ से जीरो पे और वाई एक्सिस की तरफ से चार पे, ठीक है, ऐसे ही करते हैं, बहुत सिंपल तरीके से हमने इसको देख लिया। अब चैप्टर जो है इसके अंदर मात्र इतना सा है, कोई दिमाग नहीं लगाना, चैप्टर सच्ची में भी इतना सा है। इसमें एक चीज तुम लोगों को ऐड कर दूं, जो तुमने यहां पर देखा था कि एब्सिसा क्या होता है और ऑर्डिनेट क्या होता है, तो कुछ भी नहीं, एब्सिसा और ऑर्डिनेट जो है ना वो थोड़े फैंसी नाम है, किसके फैंसी अब तुम समझ जाओगे। मैंने जो तुमको पता है एक्स कोऑर्डिनेट, उसका निकनेम है एब्सिसा, बस। भैया मेरा घर का नाम मतलब मेरा मतलब किसी का घर का नाम स्कूल का नाम रमेश है तो उसका घर का नाम गट्टू हो गया, तो उसको स्कूल में रमेश बुलाएंगे, घर में निकनेम में गट्टू बुलाएंगे। तो इसीलिए जो एक्स कोऑर्डिनेट है उसका थोड़ा अच्छा नाम या फिर थोड़ा अलग जगह का नाम हो गया एब्सिसा, या उसके दोस्त उसको एब्सिसा बुलाते होंगे। और वाई कोऑर्डिनेट का जो नाम है वो है ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट, ठीक है। अब तुम बोलोगे भैया कोऑर्डिनेट ऑर्डिनेट, हाँ तो ऐसे ही नाम रख दिया होगा ना, उसमें हम कुछ कर नहीं सकते, जो नाम रख दिया उसका तो कोई रीजन हो नहीं सकता कि भैया ये नहीं, ये नाम क्यों रखा तुमने, हम ऐसा तो बोल नहीं सकते, ठीक है। तो एक्स कोऑर्डिनेट को हम निकनेम एब्सिसा बोलते हैं और वाई कोऑर्डिनेट को निकनेम ऑर्डिनेट बोलते हैं। और आगे जो लिखा है वही चीजें तो मैंने तुमको सबसे पहले बताई थी कि एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है। X coordinate is the distance of that point from Y axis, है कि नहीं, distance of that point from Y axis. भाई देखो अगर ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, तो एक्स कोऑर्डिनेट इसका क्या हुआ माइनस थ्री, तो माइनस थ्री एक्चुअली सॉरी हाँ एक्स कोऑर्डिनेट इसका क्या हुआ माइनस थ्री, तो माइनस थ्री क्या है एक्चुअली भाई वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस हुई ना, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कि भाई हाँ ये वन डिस्टेंस सॉरी ये minus one distance, minus two distance, minus three distance, हाँ तो ये वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस हुई, है कि नहीं। परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऐसी वैसी तो हो नहीं सकती ऑब्वियसली, बिल्कुल परपेंडिकुलर ही होगी। जैसे कि ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है तो ये परपेंडिकुलर होना चाहिए बिल्कुल, है ना। तो ये वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हुई इसकी माइनस थ्री, तो वही हुआ एक्स कोऑर्डिनेट। तो बात वही है, बात एक ही है, ठीक है। तो उसको हम बोलते हैं एब्सिसा और इसको बोलते हैं ऑर्डिनेट। अब जो चार क्वाड्रेंट्स है उनकी खूबसूरती क्या है, देखो ध्यान से देखो। चार क्वाड्रेंट्स की खूबसूरती यह है कि पहले क्वाड्रेंट के अंदर एब्सिसा और ऑर्डिनेट यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट दोनों पॉजिटिव होते हैं, है ना। ध्यान से देखो भाई, खुद ही देखो, है ना, खुद ही देखो भाई। ये अगर मैं इस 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 क्वाड्रेंट की बात करूं, इस क्वाड्रेंट की बात करूं तो यहां पर सारे इधर से भी पॉजिटिव है, इधर से भी पॉजिटिव है, मतलब यहां पर जितने भी नंबर, जितने भी पॉइंट, देखो पॉइंट सिर्फ यहां यहां लाई नहीं कर सकते, पॉइंट हो सकता है यहां भी लाई करे। ये पॉइंट कौन सा होगा, करीब करीब होगा 2.5, है ना, क्योंकि भाई यहां तो सब नंबर है ना, 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, फिर 1, फिर 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, ऐसे करे तो करके, ठीक है। तो ऐसे करके हमको समझ में आ गया। तो बेसिकली ये पूरे क्वाड्रेंट के अंदर जितने भी नंबर्स है, जितने भी सॉरी नंबर्स नहीं, जितने भी पॉइंट्स होंगे उनका एक्स कोऑर्डिनेट भी पॉजिटिव होगा और वाई कोऑर्डिनेट भी पॉजिटिव होगा। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि ये भी पॉजिटिव चल रहा है, ये भी पॉजिटिव चल रहा है, है ना। तो इधर से भी नापेंगे तो पॉजिटिव, इधर से भी नापेंगे तो पॉजिटिव। अगर हम आते हैं सेकंड क्वाड्रेंट में, तो सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर भैया देखो वाई एक्सिस तो पूरी पॉजिटिव ही चल रही है, पर एक्स एक्सिस नेगेटिव हो गई। तो यहां पर जो ऑर्डिनेट्स, यहां पर जो जो भी हम मार्क करेंगे उसमें एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव हो जाएगा और वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये कुछ हमको इस टाइप का दिखेगा। लेट्स से अगर मैं ए कॉमा बी मार्क कर रहा हूं कहीं पे भी रैंडम से, तो यहां पर प्लस ए प्लस बी दिखेगा, यहां पर हमको माइनस ए प्लस बी दिखेगा, है ना। और अगर थर्ड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट जो है, जो फर्स्ट क्वाड्रेंट के बिल्कुल ऑपोजिट है, वर्टिकली वर्टिकल ऑपोजिट है, कैसे ही बोलो इसको, बिल्कुल ऑपोजिट सा दिख रहा है। ये जो है इसके ऑपोजिट ही होगी पूरी की पूरी, क्यों? क्योंकि इसमें सब कुछ ऑपोजिट होगा, यानी कि दोनों ही नेगेटिव हो जाएंगे, माइनस ए माइनस बी, है ना। तो कोई भी पॉइंट, लेट्स से रैंडमली इस पॉइंट को उठा लूं मैं, तो तुमको ज्यादा अगर तुमको बोला कि भाई इस पॉइंट का साइन क्या होगा, तो कुछ भी दिमाग नहीं लगाना, बोल दो माइनस माइनस, क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में। और अगर तुम वैसे भी देखना चाहो तो भाई इधर भी देखो माइनस फोर है, इधर भी माइनस फोर है, तो माइनस फोर कॉमा माइनस फोर हुआ है, तो दोनों ही जो इसके जो दोनों ही कोऑर्डिनेट्स है एक्स भी और वाई भी, दोनों नेगेटिव हो गए। और जो फोर्थ क्वाड्रेंट है उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर एक्स जो है वो पॉजिटिव होगा और वाई कोऑर्डिनेट नेगेटिव हो जाएगा। तो ये हमने चारों क्वाड्रेंट्स की खूबसूरती देख ली यहां पर, ठीक है। बस इतनी ही सी बात है, और कुछ दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। अब एक कुछ एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं, ये एनसीईआरटी का तुम्हारा क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है, इन विच क्वाड्रेंट और on which axis do the following points lie. Which axis, ये विच एक्सिस तुम कब बताओगे, जब एक्चुअली वो किसी एक्सिस पे लाई कर रहा है। वो कब लाई करेगा, जब एक कोऑर्डिनेट जीरो हो, समझ रहे हो बात को भाई? मेरी बात सुनो, अगर टू कॉमा जीरो है, अगर टू कॉमा जीरो है तो ये किसी क्वाड्रेंट पे लाई नहीं करेगा, ये किसी एक्सिस पे लाई करेगा। कौन से एक्सिस पे लाई करेगा वो हमको देखना है, ठीक है। टू कॉमा जीरो कैसे मार्क करते हैं? हाँ, टू तक पहुंचे और जीरो तक चले, तो ये first second third fourth quadrant में लाई नहीं कर रहा है, ये एक्सिस पे लाई कर रहा है, है ना। थोड़ा सा ऊपर होता तो क्वाड्रेंट में आ जाता, पर अभी तो बिल्कुल ही एक्सिस पे लगा, लगा हुआ है। तो इसको हम बोलेंगे कि ये जो पॉइंट है this lies on x axis, ठीक है। सिमिलरली अगर जीरो कॉमा माइनस फोर है तो जीरो कॉमा माइनस फोर कहां लाई कर रहा है? यहां पे लाई कर रहा है, ये रहा जीरो कॉमा माइनस फोर, ठीक है। तो ये जो है ये this is this lies on y axis, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो देखते हैं भाई, अब देखो बिना, बिना तुम पॉइंट करे, बिना प्लॉट करे भी बता सकते हो कि कौन से क्वाड्रेंट में। कैसे बता सकते हो भाई? पहला वाला नेगेटिव, दूसरा वाला पॉजिटिव, ये कहां होता है? सेकंड क्वाड्रेंट में। ये देखो यहां पे होता है, पहला नेगेटिव दूसरा पॉजिटिव, ठीक है। तो ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। फिर थ्री कॉमा माइनस वन, ये कहां भाई? थ्री कॉमा माइनस वन, तो थ्री इधर माइनस वन इधर, तो ये जो ये पॉइंट कहां लाई कर रहा है? ये कौन सा क्वाड्रेंट है? ये फोर्थ क्वाड्रेंट है, तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। फिर माइनस वन कॉमा जीरो, देखो एक्स एक्सिस पे कुछ चला और वाई एक्सिस पे कुछ भी नहीं चला, तो ऑब्वियसली एक्स एक्सिस पे लाई करेगा, है ना। ये माइनस वन कॉमा जीरो, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। फिर one comma two, one comma two कहां पे लाई करेगा? वन कॉमा टू, ये ये रहा पॉइंट वन कॉमा टू कहां लाई कर रहा है? दोनों ही पॉजिटिव है तो ऑब्वियसली फर्स्ट क्वाड्रेंट, दोनों ही नेगेटिव है, ये कहां लाई करेंगे? इन द थर्ड क्वाड्रेंट, ये वाले क्वाड्रेंट में जहां पर दोनों ही नेगेटिव होते हैं। बहुत ही बढ़िया। Verify your answer by locating, तो लोकेट तुम कर सकते हो, ठीक है। देखो अब ये एक चीज है कि the point minus four comma zero lies on x axis, y axis, first quadrant, second quadrant. तो माइनस फोर कॉमा जीरो बिना प्लॉट किए देखो माइनस फोर कॉमा जीरो, भाई वाई कोऑर्डिनेट जीरो और एक्स कोऑर्डिनेट कुछ है, तो इसका मतलब एक्स एक्सिस पर लाई कर रहा है, क्योंकि एक्स तक तो हम चले, ठीक है। हमने चलना कहां से चालू किया? देखो बेसिकली तुमको इतना ध्यान रखना है कि हमें ओरिजिन पे खड़े हुए हैं, हमको किसी ने बोला माइनस फोर, तो हमने आंख बंद करके माइनस फोर तक चलना चालू कर दिया। फिर हमको कोई भी वाई कोऑर्डिनेट बोलेगा तो हम वाई एक्सिस की तरफ चलेंगे, जैसे कि वाई उन्होंने बोल दिया माइनस फोर तक चले, हाँ अब टू तक चलो। देखो सिर्फ सिंपल, फिर से एक बार बताता हूं, लेट से माइनस फोर कॉमा टू प्लॉट करना है, तो इसका मतलब क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ, हम ओरिजिन पे, हमेशा हम ओरिजिन पे खड़े रहेंगे, ठीक है। हमको ओरिजिन से कहीं नहीं भागना, ओरिजिन पे हमारा घर है, ठीक है। ओरिजिन पे रहे, हमने सुना अरे minus four minus four minus four, चलो माइनस फोर तक चल दिया। फिर दूसरा क्या है? टू, अरे टू टू टू, तो टू कहां है? ऊपर आएगा कि नीचे आएगा? ऊपर आएगा ऑब्वियसली, क्योंकि पॉजिटिव है, तो हम टू तक चल दिए। तो ये हमारा जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट हमको मिला ये बन गया हमारा माइनस फोर कॉमा टू, है ना। तो यही कर रहे हैं हम, चल रहे हैं बस ओरिजिन से चलना स्टार्ट कर रहे हैं, पहले एक्स एक्सिस के एक्स एक्सिस के ऊपर, फिर वाई एक्सिस के ऊपर। तो यहां पर देखो लेट से माइनस फोर कॉमा जीरो है, तो ये एक्स एक्सिस के ऊपर मैं कितना चला भैया? माइनस फोर तक चला, और वाई एक्सिस कहां चलना है? जीरो जीरो, अरे जीरो मतलब वहीं के वहीं रुकना, कहीं मत जाओ, जीरो तो यही हुआ, ठीक है। तो इसलिए ज्यादा तुमको दिमाग नहीं लगाना, अब से तुमको अगर ऐसा कुछ भी आए तो जो भी कोऑर्डिनेट तुमको दे रखा है ये उसी एक्सिस पे लाई करेगा। तो देखो एक्स कोऑर्डिनेट दे रखा है तो ये एक्स एक्सिस पे लाई करेगा। सिमिलरली अगर पॉइंट जो है वो जीरो कॉमा फोर है, जीरो कॉमा फोर होता तो इसके अंदर तुमको वाई कोऑर्डिनेट दे रखा है, वाई कोऑर्डिनेट दे रखा है तो ये वाई एक्सिस पे लाई करेगा। और अगर तुम वेरीफाई भी करना चाहो तो जीरो से लेके फोर तक जाओ तो ये तुम्हारा पॉइंट होगा जीरो कॉमा फोर, तो ये कहां लाई कर रहा है? ये वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है, ठीक है, वाई एक्सिस पे लाई कर रहा है। बहुत ही बढ़िया, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो बस आइडेंटिफाई, ये देखो बाद में आना चाहिए था पर मैंने पहले ही बता दिया। लेट्स से फॉर एग्जांपल ये पॉइंट है, तो इसको बताओ भाई क्या, क्या होगा ये पॉइंट? कुछ नहीं करना, इसको एक्स तक लेके चलो, आहा थ्री तक आ रहा है, इसको वाई तक लेके चलो, आहा फोर तक आ रहा है, तो थ्री कॉमा फोर।
X तक लेके गए तो x पे कहां कट रहा है और y तक लेके गए तो y पे कहां कट रहा है, तो y पे 4 पे कट रहा है, यानी कि कट इंटरसेक्ट यहां पर हो रहा है, और 3 यहां पर 3 पे इंटरसेक्ट हो रहा है, तो 3 कॉमा 4, बहुत ही बढ़िया। सॉरी माइनस थ्री कॉमा फोर है भाई, ये minus three comma four, I am really sorry, minus three comma four, मेरे से गलती हो गई, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। ये एक चीज देखो, all the points of type x comma zero lie on x axis, यानी कि x कॉमा 0 मतलब कि y कोऑर्डिनेट 0 और x कोऑर्डिनेट में कुछ भी हो सकता है, 1 2 3 4 5 6 7 8 माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 माइनस 4, और y कोऑर्डिनेट में जो भी जो भी y, सॉरी ये y कॉमा 0 मैंने गलत लिख दिया यहां पर, this should be 0 comma y, है ना, y कॉमा 0 तो अगेन वही x कोऑर्डिनेट x एक्सिस पे लाई कर देगा, ठीक है, क्योंकि y कोऑर्डिनेट 0 हुआ, इसके अंदर y कोऑर्डिनेट है, x कोऑर्डिनेट 0 है, तो this will lie on y axis. अब तुम बोलोगे भैया 0 कॉमा 0 कहां लाई करेगा, तो 0 कॉमा 0 कहीं नहीं लाई करेगा, 0 कॉमा 0 तुम्हारा घर ही है, घर मतलब ओरिजिन, ये कहां है भैया, ये हमारा ओरिजिन ही है, ठीक है। चलो तो बहुत ही बढ़िया, with this we come to the end of the video. बहुत ही अमेजिंग तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से हमने चैप्टर कंप्लीट कर लिया, और इस चैप्टर के अंदर सब इतना ही है। ये देखो एनसीईआरटी का एक दो क्वेश्चन भी, एक क्वेश्चन भी करा दिया मैंने तुमको, इससे ज्यादा कुछ है नहीं, बाकी खुद एक बार एनसीईआरटी देख लो, मुश्किल से तुम्हारे 15 से 20 मिनट लगेंगे एनसीईआरटी देखोगे पूरी तो, या आधा घंटा लग सकता है मुश्किल से, अगर एक एक क्वेश्चन सॉल्व भी करो ग्राफ पेपर के ऊपर तो भी एक घंटे में मात्र तुम्हारी एनसीईआरटी हो सकती है, और चैप्टर पूरा का पूरा यहीं पे समाप्त होता है। तो with this we come to the end of this video. I hope you guys really enjoyed it. Make sure to like this video, share कर देना इसको सारे अपने ग्रुप्स के अंदर, सब जगह फैला दो कि भैया PRanay भैया ने डाल दिया जस्ट Padhle के ऊपर लेक्चर नया वाला, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।